बेगुसराय में राज्य मुख्या संग के आवान पर 21 सूची मांगों के समर्थन में जिला मुख्या संग ने बेगुसराय के हरताली चौक पर विशाल धरना परदर्शन किया इस धर्ना परतरशन में जिला भर के मुख्या और एने दूसरे जन परतिमी धीवी शामिल हुए अपने अधिकारों की कटवती और 21 सूत्री मांगों के समर्थन में मुख्या संग ने मजबूत तरीके से अपनी आवाज बुलंद की इस समर्थ में मुख्या संग के जिला धक्ष न वताया कि राज्य सरकार की तरफ से पूरी पंचायती ववस्था को कमजोर करने का काम किया गया है सरकार की तरफ से पंचायत के सभी अधिकारों को धीरे धीरे खत्म किया जा रहा है उन्होंने वताया कि ग्राम सभा जो ग्राम पंचायत की आत्मा होती है उसके अधिकार को भी खत्म कर दिया गया है मुख्या संक्या धक्ष ने वताया कि अब हालात ये हैं कि ग्राम सभा में क्या निर्मय लेना है वो भी राज्य सरकार के बैठे अधिकारी पटना से पत्र भेजते हैं अधिकारी ये कहते हैं कि आम सभा में इन बिंदूओं को लेना है संक्या धक्ष ने कहा कि हर पंचायत की बुनियादी सुविधाएं अलग-अलग हैं इस तरीके से राजसभा, लोकसभा, विधानसभा ठीक उसी तरीके से पंचायत में आमसभा है इसलिए आमसभा में जो पारित होता है वो पूरे पंचायत के लिए होता है जिस तरीके से लोग सभा में जो पास होता है वो देश के लिए होता है लेकिन केंद्र और राज सरकार की तरफ से सोतेला व्यभार किया जा रहा है जो गिराम पंचाइब की आत्मा होती है उसके अधिकार को भी समाप कर दिया गया है अब इसकी यह है कि गिराम सभा में क्या निर्ने लेना है यह भी सरकार में बैठे हुए अधिकारी पटना से पत्र भेजते हैं कि अमुक बिरांत आम सभा में इन इन बिंदूों को लेना है अधिकार सीमित होने से बिहार के तमाम मुख्या नाराच चल रहे हैं जहानाबाद में भी राजसंग के आहवान पर जिला मुख्या संग ने शहर में आक्रोश मार्च निकाला और कलेक्टेट के सामने धरना दिया और सरकार के खिलाफ जमकर नारिवाजी की पिछले 15 दिनों से प्रदेश के सभी पंचायतों के मुख्या हरताल पर हैं जिसकी वज़े से पंचायतों का कामकाज पूरी तरह ठप है बिहार प्रदेश मुख्या संग पटना के आवान पर जिले के सभी मुख्या उननिस सूत्री मांगों को लेकर हरताल पर हैं मुंगेर में भी बिहार प्रदेश मुख्या महासंग के आहवान पर ग्राम पंचायतों के अधिकारों में कटवती के खिलाप मुख्या संग ने धरना पर बर्शन किया धरना पर बैठे मुख्या संग के जिला धक्त सारिका सिंग ने कहा कि उनने सूत्री मांगों को लेकर जिले के सभी पंचायत के मुख्या के साथ धरने पर बैठे हैं उन्होंने कहा कि हमारी मांग है ग्राम पंचायद को 73 वा सम्विधान संसुधन के तहट प्रदत 29 अधिकारों को पूल रूप से पंचायद को सौपा जाए मुख्या संका कहना है कि सरकार चाहती है कि मुख्या उनके इशारों पर चले लेकिन मुख्या का ग्राम पंचायद पर अधिकार है अधिकारों की कर्टाउती के विरूद में प्रदेश्त मुख्या संग की आवान पर छप्रा मुख्या संग ने भी विरूद परदर्शन किया है। स्यक्रों के संग्या में अपनी आवाज बुलंद करते हुए मुख्या ने नगरपाली का चौक पर धरना दे कर सरकार से अपने अधिकारों की मांग की। सरकार के विरूद में मुख्या संग ने अपनी नाराजगी जाहिर की। मुख्या संक्या अंदूलन को लेकर मुख्या संक्य कारेकारी अध्यक्ष ने कहा कि मुख्या को जो अधिकार मिले थे उसे राज़ और केंद्र सरकार ने खत्म कर दिया है और इसका प्रभाव गाउं के विकास पर पड़ रहा है। आई भाणाया संतित्र में यह संत्र ग्राम सबल शबद नाव गरांटाएगा ओर को रहा है। स्थाइब को सरकार पुछे के तरह जो चल रहा था उस टाइब से चलने दे और मौईदूरी में व्रिधी करे आए दूसा थारा रुपया मौईदूरी आए थाइस रुपया उससे क्या होने वणा मैदूरी करहें दूसरा चीज, टाइड और अंटाइड को फ्री करें, ताकि गराम पंचाय जो सोच के हुए ना लेती है, उसके भी पूंच वे आपाईड और अंटाइड है, इनी सम्मावों के लेके धना, कब से कब तक धना परदस्टी चलेगा? तो फिर आगे क्या करेंगे? और हम लोग आगे इसे बड़ा धर्ना का परदेश स्टाइड पर तयारी करेंगे, और काधिर मैदान ज्याम करने का काम करेंगे, और यहाद के दिली तक दिली करेंगे?